नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम class 10th english के एक चैप्टर का अध्ययन कर रहे हैं जिसका नाम है एनिमल्स और इसके लेखक हैं वॉल्ट व्हिटमैन। इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है, यानी बहुत ही बारीकी से और बहुत सरल शब्दों में मैं आज आपको ये चैप्टर पढ़ाने वाला हूं और आज के बाद ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। चलिए सबसे पहले चैप्टर के टाइटल की बात करें तो यहाँ पे चैप्टर का टाइटल है एनिमल्स। एनिमल्स इस शब्द से सभी परिचित हैं। एनिमल्स की हिंदी होती है जानवर। अब यहाँ पे इस चैप्टर का नाम जानवर यानी एनिमल्स रखने का भी एक कारण है। यहाँ पर कवि ने जानवरों की तुलना मनुष्य से की है और फिर मनुष्य की तुलना जानवर से की है और ये बताया है कि कौन अधिक श्रेष्ठ है। कहने का तात्पर्य आसान शब्दों में कि कवि यहाँ पर दिखाना चाहते हैं कि मनुष्य कितना लालची है, कितना ईर्ष्यालु है, अपने हित के लिए, अपने भले के लिए वो किसी का अहित करने में भी पीछे नहीं हटता। वो इतना लालची है कि वो कब सही काम कर रहा है और कब गलत काम कर रहा है, अपने लालच में अंधा होकर वो ये भी नहीं समझ पाता। जबकि ठीक इसके विपरीत जानवर होते हैं जो कि अपनी ही दुनिया में मस्त रहते हैं, उन्हें ना तो किसी से ईर्ष्या है और ना ही किसी चीज़ का लालच है। ठीक है, इसीलिए इस चैप्टर का नाम है एनिमल्स, यानी यहाँ पर एक तरह से ताना कस रहे हैं कवि वॉल्ट व्हिटमैन। ठीक है, यानी हम लोगों को ताना दे रहे हैं कि देखिए हमको जानवरों से सीखना चाहिए। ठीक है, चलिए हम अपनी पोएम में आगे चलते हैं और देखते हैं कि क्या किस तरह से वो स्पष्ट कर रहे हैं अपनी बात को बढ़ा चढ़ाकर। चलिए सबसे पहले यहाँ से हमारी पोएम स्टार्ट होती है और उससे भी पहले बच्चे बहुत कमेंट करते हैं कि किस प्रकाशन की बुक है, तो ये बुक राजीव प्रकाशन की है और इलाहाबाद के किसी भी क्षेत्र में आपको ये बुक बहुत सरलता से मिल जाएगी, आप खरीद सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम अपने चैप्टर पर चलते हैं। तो चैप्टर हमारा यहाँ से स्टार्ट है। कह रहे हैं कि आई, आई मतलब मुझे। अब देखिए ये जो आई शब्द है ना, पहले इसको विस्तृत रूप में समझ लीजिए फिर आगे चलिए। जब जब कवि कहें कि आई अर्थात मुझे, तो कवि कौन है? कवि इंसान है। सिर्फ दो ही लोगों की बात हुई है, एक जानवर की और एक इंसान की। तो भाई कवि जो है वो तो इंसान है, तो ये आई ना, ये रिप्रेजेंट करेगा सभी मनुष्य जाति को। अर्थात जब कवि अपने बारे में कहेंगे कि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे ऐसा करना चाहिए या फिर मैं ऐसा बन जाऊं, अर्थात कवि बताना चाहते हैं कि मनुष्य जाति को ऐसा बन जाना चाहिए या फिर मनुष्य जाति को ऐसा करना चाहिए या फिर मनुष्यों को ऐसा करना चाहिए। ठीक है, तो जब भी कवि कहें कि मुझे ऐसा लगता है तो इसका तात्पर्य ये है कि कवि कह रहे हैं कि संपूर्ण मनुष्य जाति को ही ऐसा लगता है या फिर संपूर्ण मनुष्य जाति को ऐसा हो जाना चाहिए। अब ये मोटे स्तर पर था, लेकिन और सरल स्तर पर इसको ऐसे समझ सकते हैं। जब आप इस पोएम को पढ़ेंगे तब आप इसको और सरल तरीके से समझ सकते हैं। देखिए, आई, आई मतलब होता है मैं, अर्थात मुझे, थिंक मतलब सोचता हूँ या फिर मुझे लगता है। तो I think का हो जाएगा कि मुझे लगता है कि आई, आई की मतलब मुझे, कुड टर्न, कुड टर्न अर्थात परिवर्तन करना चाहिए। टर्न मतलब होता है मुड़ना, बट यहाँ पे टर्न का तात्पर्य है परिवर्तन करने से। तो I think मुझे लगता है कि I could turn कि मुझे परिवर्तन करना चाहिए, एंड लिव और रहना प्रारंभ कर देना चाहिए। लिव मतलब रहना और मत, एंड मतलब और, और रहना प्रारंभ कर देना चाहिए, विथ मतलब साथ, एनिमल्स मतलब जानवरों के। तो I think मुझे लगता है कि I could turn मुझे परिवर्तन कर देना चाहिए। ठीक है, यानी कहाँ पे परिवर्तन कर देना चाहिए, मुझे स्वयं में परिवर्तन कर देना चाहिए। ठीक है, तो I think मुझे लगता है कि I could turn कि मुझे स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए, एंड लिव और रहना प्रारंभ कर देना चाहिए, विथ एनिमल्स जानवरों के साथ। अब यहाँ पे समझिए, यहाँ पे कवि कह रहे हैं कि I think मुझे लगता है कि आई, ये वाला जो आई है ना, कि मुझे स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए, इसका तात्पर्य यहाँ पे इस वाले आई का तात्पर्य ये है कि कवि संपूर्ण मानव जाति को ये संदेशा दे रहे हैं कि संपूर्ण मानव जाति को ही स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए, क्योंकि सभी मनुष्य लालची हैं, किसी को किसी से ईर्ष्या है तो किसी को किसी चीज़ का लोभ है, सब में लालच है या ईर्ष्या है, कुछ ना कुछ है। तो वही कह रहे हैं कि I think, कवि कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि I could turn कि मुझे स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए। इसका तात्पर्य ये है बड़े स्तर पर अगर आप पढ़ना चाहें तो मैं आपको समझा दे रहा हूँ कि कवि कह रहे हैं कि I think कि मुझे लगता है कि संपूर्ण मनुष्य मानव जाति को ही, संपूर्ण मानव जाति को ही स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए। क्लियर हो गया? हो सकता है आप भूल जाएं ना, ऐसा भी हो सकता है कि आप भूल जाएं कि संपूर्ण मानव जाति के लिए लगा है ये, तो आप इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि मुझे लगता है कि मुझे स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए, क्योंकि कवि भी मनुष्य ही है।
ठीक है, तो ये बात अस्पष्ट रूप से यहाँ पे प्रदर्शित हो जाएगी। स्पष्ट रूप से कहना चाहें तो आप ऐसे कह सकते हैं कि संपूर्ण मानव जाति को स्वयं में परिवर्तन कर देना चाहिए। अस्पष्ट रूप से आप डायरेक्ट कवि को ही लेकर बोल दीजिए कि कवि कह रहे हैं कि उन्हें लगता है कि उन्हें स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए। क्लियर है? चलिए अब इस बात को ध्यान से समझ लीजिए। अब इसको हम आसानी से आसान शब्दों में पढ़ते चलेंगे। तो I think कवि कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि I could turn, कि मुझे स्वयं में परिवर्तन कर लेना चाहिए, एंड लिव विथ एनिमल्स, और जानवरों के साथ रहना प्रारंभ कर देना चाहिए। दे यानी वो जानवर, अर्थात जानवर, आर हैं सो प्लेसिड, जानवर बहुत प्लेसिड हैं, जानवर बहुत शांत हैं, एंड और सेल्फ कॉन्टेंट, सेल्फ कॉन्टेंट यानी संयमी हैं। तो जानवर या फिर वे बहुत शांत और संयमी हैं। ये संयमी शब्द का क्या तात्पर्य होता है? संयमी शब्द का तात्पर्य यहाँ पे ये है कि जानवरों को किसी चीज़ का लोभ नहीं होता, किसी चीज़ का लालच नहीं होता, और वो हमेशा ज़्यादातर शांत ही रहते हैं। ठीक है, तो पहली लाइन को एक बार फिर से समझ लीजिए ताकि दोबारा रिवीजन ना करना पड़े। तो I think मुझे लगता है कि I could turn, कि मुझे स्वयं में परिवर्तन लाना चाहिए या फिर कर लेना चाहिए, एंड लिव विथ एनिमल्स, और जानवरों के साथ रहना प्रारंभ कर देना चाहिए। दे अर्थात वे, वे मतलब जानवर, आर सो प्लेसिड बहुत शांत हैं और संयमी हैं, या फिर जानवर बहुत शांत और संयमी होते हैं। I stand मैं खड़े होकर, आई मतलब मैं, स्टैंड मतलब खड़े होकर, एंड लुक और देखता रहता हूँ, एट देम उन्हें, देम मतलब जानवरों को। तो I stand मैं खड़े होकर, लुक एट देम उनको देखता रहता हूँ, लॉन्ग एंड लॉन्ग बहुत लंबे समय तक। ठीक है, लॉन्ग एंड लॉन्ग यानी बहुत लंबे समय तक, यानी जब वो जानवरों को देखते हैं तो उनको देखते ही रह जाते हैं कि ये कैसे अपना जीवन आराम से जी रहे हैं, ना इनको पढ़ने जाना है, ना इनको कोचिंग जाने की टेंशन है, ना इनको जॉब पर जाने की टेंशन है, ना पैसों की टेंशन है, ना ही समोसा खाने का लालच है, ठीक है, और ना ही ये किसी के पीछे पागल हैं। सब कुछ यहाँ पे जानवरों का जीवन बड़ा ही बढ़िया है। ये सब कुछ देखकर कवि कह रहे हैं कि मैं उनको देखता हूँ, खड़े होकर मैं उनको देखता हूँ और देखता ही रहता हूँ बहुत लंबे समय तक। चलिए एक लास्ट रिवीजन कर लेते हैं ताकि डाउट ना हो। तो I think मुझे लगता है, कवि कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि मुझे स्वयं में परिवर्तन करना चाहिए और जानवरों के साथ रहना प्रारंभ कर देना चाहिए। वे बहुत शांत और संयमी होते हैं। मैं खड़े होकर बहुत लंबे समय तक उनको देखता ही रहता हूँ। चलिए एक बात और ध्यान दीजिएगा, आपके सभी चैप्टर अपलोड किए जा चुके हैं, तो अगर आपको कोई भी चैप्टर पढ़ना है हमारे चैनल से तो बस आपको उस चैप्टर का नाम लिखना है और उसके आगे Desire point जोड़ करके यूट्यूब पर सर्च कर लेना है, आपको वो चैप्टर मिल जाएगा। सबसे आसान तरीका होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको animals poem ही पढ़नी है तो ये पोएम लिखिए, यानी एनिमल्स लिखिए और उसके बाद उसके आगे जोड़ दीजिए Desire point. या फिर आप इस ऐसा भी कर सकते हैं कि एनिमल्स लिखिए, फिर class 10th लिखिए और फिर उसके आगे जोड़ दीजिए Desire point. बस यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, आपको वो चैप्टर मिल जाएगा। चलिए अगली पोएम पर, अ, अगले स्टैंजा पर चलते हैं। अब इस वाले स्टैंजा में कवि ने बताया है कि जानवरों का जीवन मनुष्यों से किस प्रकार अच्छा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि दे, दे मतलब दे मतलब लगा है यहाँ पे जानवरों के लिए, तो they do not sweat, they do not sweat, वो चिंता नहीं करते। स्वीट एंड वाइन यानी सीधा सीधा स्वीट एंड वाइन का मतलब है कि वो चिंता नहीं करते अबाउट देयर कंडीशन, अपनी स्थिति के बारे में, ठीक है। कंडीशन मतलब स्थिति, तो दे यानी वे अर्थात जानवर अपनी स्थिति या फिर अपने हालात के बारे में स्वीट एंड वाइन चिंता नहीं करते, ठीक है। उनको क्या चिंता है। चलिए, दे अर्थात जानवर डू नॉट लाई लेटे नहीं रहते, अवेक जागे हुए, जागते हुए लेटे नहीं रहते, इन द डार्क अंधेरे में। तो जानवर जागते हुए अंधेरे में लेटे नहीं रहते, डार्क मतलब अंधेरा, अवेक मतलब जागते हुए, लाई मतलब लेटे रहना या फिर पड़े रहना। तो जानवर यानी वे अंधेरे में जागते हुए पड़े नहीं रहते, एंड वीप और नहीं रोते हैं, फॉर देयर सिंस, सिंस मतलब होता है पाप, अपने पापों के लिए, और वो अपने पाप के लिए रोते नहीं हैं। दोनों लाइन पढ़ाई लेकिन दोनों का मतलब नहीं समझाया, पहले तो मतलब समझिए, पोएम तो कोई भी पढ़ा सकता है। चलिए, they do not sweat and whine, वो चिंता नहीं करते अबाउट देयर कंडीशन, अपनी स्थिति के बारे में या फिर अपने हालात के बारे में। मनुष्य को चिंता है कि कल उसको जॉब पर जाना है, अगर उसने ये काम नहीं किया तो कल मैम स्कूल में उसको मारेंगी, या फिर ये इतना होमवर्क करना है, कल इस सब्जेक्ट का टेस्ट है, आपको चिंता है ना इस सब चीज़ों की, ठीक है। तो वही चीज़ मनुष्य की चिंता है, लेकिन जानवर उसको किस बात की चिंता, वो तो अपना चारा खाएगा और फिर सो जाएगा, और फिर उठेगा, फिर चारा खाएगा, फिर सो जाएगा, उसको किसी बात की चिंता तो है ही नहीं। लेकिन यहीं पर मनुष्य को बहुत सारी चिंताएँ होती है। जो परिवार वाला व्यक्ति है उसको परिवार की चिंता है, जो नौकरी वाला व्यक्ति है उसको नौकरी की चिंता है, जो विद्यार्थी हैं उनको विद्यालय और कोचिंग की चिंता है कि ये सब्जेक्ट पढ़ना है, ये सब्जेक्ट पढ़ना है, इस सब्जेक्ट का टेस्ट होना है।
सब कुछ यानी मनुष्य के जीवन में चिंता ही चिंता है, लेकिन जानवर के जीवन में बिल्कुल भी चिंता नहीं होती। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जानवर मनुष्यों से अच्छा जीवन जीते हैं, क्योंकि उनको किसी बात की टेंशन है ही नहीं। पहली चीज़, कवि यही बात स्पष्ट करना चाहते हैं कि जानवरों का जीवन मनुष्यों से अच्छा होता है, बस, ठीक है। तो पहली बात इस बात में भी उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि मनुष्य को चिंता होती है लेकिन जानवरों को किसी बात की चिंता नहीं होती। अब they do not lie awake, वो जागे हुए पड़े नहीं रहते या फिर जागते हुए लेटे नहीं रहते, इन द डार्क अंधेरे में। तो अंधेरे में वे या फिर वे अंधेरे में जागते हुए पड़े नहीं रहते, एंड वीप और रोते नहीं रहते, फॉर their since अपने पाप के लिए, और अपने पाप के लिए रोते नहीं रहते। अर्थात मनुष्य है, जैसे आप ही कभी-कभी आपसे गलती हो जाती है, किसी बच्चे को कोई बात आप बोल देते हैं जो उसको बुरी लग जाती है, और फिर आप जब घर पे आते हैं तो आप सोचते हैं अरे ये बात नहीं बोलनी चाहिए थी। या फिर कभी-कभी आपकी लड़ाई हो जाती है तो आप कोई किसी को मार पीट देते हैं तो आप सोचते हैं कि अरे नहीं मारना चाहिए था, गलती मेरी भी तो थी। ये सब कब याद आता है? जब आप रात में सोने जाते हैं, ठीक है। तो वही कह रहा है कि अंधेरे में जागते हुए पड़े नहीं रहते, अर्थात लेटे तो बिस्तर पर हैं, यानी पड़े हैं ना एक तरह से, लेकिन नींद नहीं आ रही। क्यों? क्योंकि हम अपने पाप के बारे में सोच सोच कर रो रहे हैं, अर्थात ये काम नहीं करना चाहिए था, गलती से हो गया, ऐसा नहीं करना चाहिए था। चलिए वही चीज़, तो दे अर्थात जानवर, डू नॉट लाई अवेक जागते हुए पड़े नहीं रहते, इन द डार्क अंधेरे में, एंड वीप और रोते नहीं है, फॉर their since अपने पाप के लिए। जानवर को क्या पता कि वो कौन सा पाप कर रहा है, कौन सा पुण्य कर रहा है, उसको तो इतनी बुद्धि है ही नहीं। They do not make me sick, they अर्थात वो जानवर, do not make me sick मुझे तंग नहीं करते, मेक मी सिक अर्थात मुझे परेशान नहीं करते। तो जानवर मुझे परेशान नहीं करते, अर्थात जानवर किसी को भी परेशान नहीं करते, डिस्कसिंग विचार विमर्श करके, देयर ड्यूटी अपने कर्तव्य का बारे, कर्तव्य के बारे में, टू गॉड ईश्वर के प्रति। तो ईश्वर के प्रति अपने कर्तव्य के बारे में चर्चा करके जानवर मुझे परेशान नहीं करते। मेक मी सिक अर्थात मुझे परेशान करना, तो नॉट मेक मी सिक अर्थात मुझे परेशान नहीं करते। अब बहुत सारे पादरी होते हैं, बहुत सारे साधु संत होते हैं जो लोगों को बताते हैं कि हमें ये पूजा पाठ करना चाहिए, हम ऐसा ऐसा करेंगे तो ईश्वर प्रसन्न होंगे, ऐसा ऐसा करेंगे तो ईश्वर नाराज़ हो जाएंगे, ऐसा ऐसा करेंगे तो स्वर्ग में जाएंगे, ऐसा ऐसा करेंगे तो नर्क में जाएंगे। ये सब कुछ बताया जाता है और एक तरह से लोगों को ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन जानवर इन सब चीज़ों के बारे में कभी बात नहीं करते कि ईश्वर के प्रति उनके कर्तव्य क्या हैं, उन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे पूजा पाठ करनी चाहिए, सब कुछ। ये कुछ भी जानवर बात ही नहीं करते इस बारे में। अर्थात जानवर मुझे ये, ये बातें करके परेशान नहीं करते, लेकिन मनुष्य को इस बात की चिंता होती है कि ये काम नहीं किया तो पाप होगा, ये काम किया तो पुण्य होगा, ये काम नहीं किया तो नरक जाएंगे, ये काम नहीं किया तो स्वर्ग जाएंगे, सारी चिंताएं होती हैं।
चलिए आसान शब्दों में एक बार फिर से रिवीजन करेंगे। They do not sweat and whine, वो चिंता नहीं करते अबाउट देयर कंडीशन, अपनी स्थिति के बारे में या फिर अपने हालात के बारे में। तो अपने हालात के बारे में वो चिंता नहीं करते। दे लगा है जानवरों के लिए, तो ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि जानवर अपने हालात के बारे में या फिर अपनी स्थिति के बारे में चिंता नहीं करते, या फिर आप इसको ऐसे भी पढ़ सकते हो कि वे अपनी स्थिति के बारे में चिंता नहीं करते। They do not lie awake in the dark and weep for their sins. तो दे वो अर्थात वे अंधेरे में जागते हुए पड़े नहीं रहते और अपने पाप के लिए रोते नहीं रहते। वे ईश्वर के प्रति अपने कर्तव्यों के बारे में बात करके या फिर अपने कर्तव्यों पर विचार विमर्श करके मुझे परेशान नहीं करते। वे ईश्वर के प्रति अपने कर्तव्यों पर विचार विमर्श, विचार विमर्श करके do not make me sick, मुझे परेशान नहीं करते। मेरी जबान थोड़ी सी लड़खड़ा गई थी फिर से कि they do not make me sick, वो मुझे परेशान नहीं करते। डिस्कसिंग विचार विमर्श करके, देयर ड्यूटी अपने कर्तव्य के प्रति, टू गॉड ईश्वर के, तो वे ईश्वर के प्रति अपने कर्तव्य पर विचार विमर्श करके मुझे परेशान नहीं करते। अब अगली स्टैंजा और ध्यान से समझनी होगी कि नॉट वन अर्थात कोई भी जानवर इज डिससेटिस्फाइड। डिससेटिस्फाइड मतलब असंतुष्ट, सेटिस्फाइड मतलब संतुष्ट, डिससेटिस्फाइड मतलब होता है असंतुष्ट। तो कोई भी जानवर, वन मतलब कोई भी जानवर असंतुष्ट नॉट नहीं है। तो नॉट वन अर्थात कोई भी जानवर असंतुष्ट नहीं है। नॉट का मतलब नहीं है, वन मतलब कोई भी जानवर, डिससेटिस्फाइड मतलब असंतुष्ट। तो कोई भी जानवर असंतुष्ट नहीं है। ठीक है, अब किस चीज़ से असंतुष्ट नहीं है? अपने जीवन से। मनुष्य अपने जीवन से असंतुष्ट होता है। वो कहता है हे भगवान काश मुझे इतना अमीर पैदा किया होता कि मैं दो चार गाड़ियाँ एक साथ खरीद लेता। हे भगवान काश मुझे इतना बड़ा घर दिया होता तो मैं ये कर लेता। हे भगवान काश मुझे इतना पैसा दिया होता तो मैं ये करता। मनुष्य तो अपने जीवन से असंतुष्ट है, लेकिन जानवर की कोई डिमांड नहीं होती। वो तो बस उसको भरपेट खाना चाहिए और फिर सोने के लिए चाहिए, बस दो ही काम होता है उसका। तो नॉट वन इज़ डिससेटिस्फाइड अर्थात कोई भी जानवर अपने जीवन से असंतुष्ट नहीं है। Not one is demented. Dement, demented मतलब होता है पागल। ठीक है, अब एक तरह के, एक तरह से आप कह सकते हैं हाँ चलिए पागल ही बोलिए, क्योंकि मानिया भी है तो इसका मतलब भी पागलपन ही होता है, दोनों का एक ही मतलब है। तो डिमेंटेड विद द मानिया, देखिए डिमेंटेड मतलब होता है पागल, मानिया मतलब होता है पागलपन, ठीक है, एक तरह से दोनों का मतलब एक ही है, पागल, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि not one is demented with the mania, अर्थात कोई भी पागल नहीं है, बस डिमेंटेड मतलब भी पागल, मानिया मतलब भी पागल, तो कोई भी पागल नहीं है। तो डिमेंटेड विद द मानिया अर्थात इस पूरे को मिलाकर एक ही शब्द बनना है, पागल, ठीक है। तो नॉट वन वन कोई भी जानवर is demented with the mania अर्थात पागल नहीं है, तो कोई भी जानवर पागल नहीं है। ऑफ ओन, ओन मतलब होता है मालिक बनना, स्वामी बनना, स्वामी बनने के लिए थिंग्स किसी वस्तु का, तो कोई भी जानवर किसी वस्तु का स्वामी बनने के लिए डिमेंटेड विद द मानिया पागल नहीं है। मनुष्य पागल होता है अपने सपनों के पीछे। जैसे आप सोचते हो कितना अच्छा पढ़ लूँ, इतना बढ़िया रिजल्ट आ जाए कि पूरे हमारे पूरे गांव में या फिर हमारे पूरे शहर में हमारा ही नाम हो जाए, ऐसा सोचते हैं ना आप सब। तो आप सब एक तरह से अपने जुनून के लिए मेहनत कर रहे हो, लेकिन जानवरों में कोई जुनून नहीं होता, कोई पैशन होता ही नहीं। खाना है, सोना है, बस, उनको किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है। तो अर्थात वो पागल नहीं है, उन्हें किसी बात की फिक्र नहीं है। ओनिंग थिंग्स किसी वस्तु का स्वामी बनने के लिए कोई भी जानवर पागल नहीं होता। नॉट वन और ना ही कोई जानवर नील्स घुटने टेकता है टू अनदर दूसरे जानवर के सामने, ठीक है। मनुष्य अपने से बड़ों के सामने झुक जाता है, उनके, उनको प्रणाम करता है, या फिर जैसे राजा महाराजा होते थे तो उनके सामने सब लोग घुटने टेक देते थे कि महाराज आप ही बड़े हैं, हम सब छोटे हैं। और हम लोग भी अपने माता-पिता को प्रणाम करते हैं तो उनके सामने झुकते हैं, यानी ये हमारे संस्कार हैं, ये कोई बुरी बात नहीं है, ये संस्कार हैं हमारे, ठीक है। तो नॉट वन, लेकिन जानवरों में ऐसा कोई संस्कार नहीं होता, उनके लिए सब एक बराबर हैं, क्या माता क्या पिता, क्या राजा क्या जोगी, सब एक बराबर। तो नॉट वन नील्स, कोई भी जानवर घुटने नहीं टेकता टू अनदर दूसरे जानवर के सामने, ठीक है। तो कोई भी जानवर दूसरे जानवर के सामने घुटने नहीं टेकता, यानी not one kneels to another, अर्थात कोई भी जानवर दूसरे जानवर के सामने घुटने नहीं टेकता। और नॉर, और ना ही वो घुटने टेकता है टू हिज काइंड, उसकी प्रजाति के किसी ऐसे जानवर के सामने दैट जो लिव्ड जीवित था थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स अगो, थाउजेंड्स हजारों ईयर्स वर्ष अगो पूर्व या फिर पहले। और ना ही वो किसी ऐसे, सॉरी इसको ऐसे पढ़िए कि और ना ही वो घुटने टेकता है टू हिज काइंड अपनी प्रजाति के किसी ऐसे जानवर के सामने जो हजारों वर्ष पहले जीवित था। हजारों वर्ष पहले अर्थात जैसे हमारे दादा परदादा, तो हमें बताया जाता है कि ये हमारे दादा हैं, ये दादाजी की तस्वीर है, ये परदादा की तस्वीर है, इनको प्रणाम करो, इनको भी नमस्ते करो, इस तरह से, ठीक है। तो लेकिन उनमें जानवरों में तो किसी की तस्वीर नहीं होती कि दादा हैं परदादा हैं, कुछ नहीं। तो वो किसको प्रणाम करेंगे? तो वो अपने जो पूर्वज थे ना उनको भी प्रणाम नहीं करते। क्यों? क्योंकि उनको मालूम ही नहीं है ये सब। तो वही चीज़, तो कोई भी जानवर किसी दूसरे जानवर के सामने घुटने नहीं टेकता, अर्थात जो जिंदा है उनकी बात हुई पहली लाइन में, और दूसरी लाइन में कवि ने कहा कि जो मर गए हैं अर्थात जो उनके पूर्वज हैं, ये लोग तो उनको भी प्रणाम नहीं करते, उनके सामने भी घुटने नहीं टेकते। जिंदा की तो बात ही छोड़ो, जो इनके पूर्वज हैं उनको भी प्रणाम नहीं करते, उनको भी नमस्ते नहीं करते, उनके सामने भी घुटने नहीं टेकते। और ना ही कोई जानवर घुटने टेकता है अपनी प्रजाति के किसी ऐसे जानवर के सामने जो हजारों वर्ष पहले या फिर हजारों वर्ष पूर्व जीवित था, ठीक है। नॉट वन इज रिस्पेक्टेबल, ना ही कोई जानवर, वन मतलब कोई भी जानवर नॉट नहीं है, इज रिस्पेक्टेबल आदरणीय, तो कोई भी जानवर आदरणीय नहीं है। और अनहैप्पी, और कोई भी जानवर दुखी नहीं है। ओवर द होल अर्थ, इस होल, इस संपूर्ण अर्थ पृथ्वी पर, ओवर द होल अर्थ, इस संपूर्ण पृथ्वी पर कोई भी जानवर ना तो आदरणीय है और ना ही दुखी है। कहने का तात्पर्य यह है कि मनुष्य अपने सपने जब हासिल कर लेता है तो वो प्रसन्न होता है, लेकिन अगर वो चीज़ें उसे नहीं मिलती जो कुछ भी उसे चाहिए तो वो दुखी हो जाता है। तो जानवरों के साथ ऐसा नहीं होता, वो किसी चीज़ की इच्छा ही नहीं रखते, तो वो दुखी कहाँ से होंगे। और रिस्पेक्टेबल, मनुष्य को आदर चाहिए। जैसे आप बड़े हैं तो आप सोचते हैं कि हमारा जो छोटा भाई है वो हमको नमस्ते करे, हमारा थोड़ा सा नाम हो जाए, हम टॉप कर जाएं तो सभी लोग आके हमको नमस्ते करें कि भैया आप ही विधायक हैं, हम तो कुछ है नहीं, हमें भी मार्गदर्शन दीजिए। तो आप भी बस आप चाहते हो कि सबसे आगे रहो ना। तो कहने का मतलब आपको रिस्पेक्ट चाहिए, आपको सम्मान चाहिए, लेकिन जानवर को उसे क्या पता सम्मान किस चिड़िया का नाम है। तो वही चीज़ एक बार रिवीजन कर लेते हैं ताकि डाउट्स ना हो। तो कोई भी जानवर अपने जीवन से असंतुष्ट नहीं है और ना ही कोई किस जा, कोई जानवर किसी वस्तु का मालिक बनने के लिए पागल है। डिमेंटेड विद मानिए पागल है। नॉट वन नील्स, और ना ही कोई जानवर घुटने टेकता है टू अनदर, दूसरे जानवर के सामने, और ना ही वो घुटने टेकते हैं अपनी प्रजाति के किसी ऐसे जानवर के सामने जो हजारों वर्ष पहले जीवित था। इस संपूर्ण पृथ्वी पर, इस संपूर्ण धरती पर ना तो कोई जानवर आदरणीय है और ना ही कोई जानवर दुखी है।
अब ये लास्ट स्टैंजा है, ध्यान से समझिएगा। जैसे कोई जानवर हो, जैसे कुत्ता ही मान लीजिए, हमने कुत्ता कोई पाला है अपने घर में, और जब हम स्कूल से आते हैं तो जैसे ही हम गेट पर पहुंचते हैं अपने घर के, वो कुत्ता हमारी तरफ अपनी पूंछ हिलाता हुआ आता है। तो वो अपना जब प्रेम प्रकट करता है, अर्थात वो हमारे पास आता है, तो हम भी बड़े प्यार से उसके सिर पर हाथ रख देते हैं या फिर उसके साथ थोड़ा सा लाड प्यार करते हैं। यानी जानवर अपना प्रेम हमें बता सकते हैं, वो दिखाते हैं अपना प्रेम। कहने का तात्पर्य यहाँ पे है कि जैसे जानवर एक दूसरे से घुल मिल कर रहते हैं, बड़े प्रेम से रहते हैं, वैसे ही मनुष्य को भी एक दूसरे से घुल मिल कर रहना चाहिए, प्रेम पूर्वक रहना चाहिए। किसी से ना तो ईर्ष्या करनी चाहिए और ना ही किसी चीज़ का लालच करना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। शो दे, इसलिए दे, दे मतलब जानवर, अर्थात वो जानवर शो दिखाते हैं देयर अपने रिलेशंस, संबंध या फिर गुण, या फिर आप कह सकते हैं प्रेम। रिलेशनशिप मतलब होता है संबंध, यहाँ पे सीधा सीधा तात्पर्य है प्रेम से। टू मी मुझे, अर्थात मनुष्य, मैंने कहा था ना कि मनुष्यों के लिए जानवर अपना प्रेम दिखाते हैं, शो करते हैं। चलिए आप बड़े स्तर पर मत समझिए, छोटे स्तर पर समझिए, फिर इससे बड़े स्तर पर कन्वर्ट कर लेंगे। तो शो दे जानवर, शो दे मतलब जानवर, शो प्रदर्शित करते हैं, देयर रिलेशंस अपना प्रेम, देयर मतलब अपना, रिलेशंस मतलब प्रेम, टू मी मेरे प्रति, अर्थात मनुष्य के प्रति। तो जानवर मनुष्य के प्रति अपना प्रेम प्रदर्शित करते हैं। एंड आई और मैं, अर्थात मनुष्य भी एक्सेप्ट स्वीकार कर लेता है देम उस प्रेम को, और मनुष्य भी उसे स्वीकार कर लेता है। जैसे कुत्ते की बात कि कुत्ता पूंछ हिलाते आपके पास आया तो आपने प्यार से उसके साथ लाड प्यार कर लिया, उसके सर पर हाथ फेरा और फिर आप दोनों घर चले गए। वही चीज़। दे ब्रिंग मी टोकन्स, वो मेरे लिए टोकन लाते। टोकन का मतलब यहाँ पे उपहार से है। ऑफ my self, my self अर्थात मेरे लिए। तो दे अर्थात जानवर, ब्रिंग लाते हैं, मी मेरे लिए, tokens of myself, token of myself अर्थात उपहार, me myself, me myself अर्थात मेरे लिए, टोकन्स मतलब उपहार। तो they bring me tokens of myself, तो वो मी माई सेल्फ यानी दोनों का मतलब है मेरे लिए, उपहार, ब्रिंग लाते हैं, तो वो मेरे लिए उपहार लाते हैं। दे अर्थात जानवर, इनवाइस, इनवाइस का मतलब होता है दिखाना, देम अर्थात plainly, them plainly, evince them plainly, plainly का मतलब होता है यहाँ पे स्पष्ट रूप से या फिर स्पष्ट या। इन देयर, देयर मतलब अपना या फिर उनका, पोजिशंस, पोजिशंस मतलब होता है अधिकार। अब यहाँ पे हर एक शब्द का अलग-अलग तात्पर्य है, ध्यान से समझिए। सबसे पहले यहाँ पे है दे, दे लगा है जानवरों के लिए, इनवाइस मतलब होता है दिखाना। तो जानवर दिखाते हैं दे मनुष्यों को या फिर मुझे। तो जानवर मुझे दिखाते हैं या फिर जानवर मनुष्यों को दिखाते हैं प्लेनली, स्पष्ट रूप से। तो जानवर मुझे स्पष्ट रूप से दिखाते हैं in their possessions. In their possession मतलब अपना अधिकार। अब अपना अधिकार का तात्पर्य अपने गुण से है कि जानवरों में कौन-कौन सा गुण होता है, ठीक है। पोसेशंस मतलब होता है अधिकार, बट यहाँ पे उस पोसेशन का तात्पर्य यहाँ पे गुण से है। जानवरों में कौन-कौन से गुण होते हैं, उन्हें किसी से ईर्ष्या नहीं होती, वो किसी चीज़ को पाने के लिए होड़ नहीं करते, वो किसी चीज़ का मालिक नहीं बनना चाहते, वो किसी चीज़ के लिए लालच नहीं करते। ये सब कुछ जानवरों में होता है और हमें उनसे ये चा-, सारी चीज़ें सीखनी चाहिए। तो दे अर्थात जानवर मनुष्यों को स्पष्ट रूप से अपना गुण दिखाते हैं। क्लियर है? I wonder, मुझे आश्चर्य है, वेयर की कहाँ से, they get उन्हें मिल गया, those tokens ये गुण या फिर ये उपहार। मैं आश्चर्य से सो-, सोचता हूँ, I wonder मैं आश्चर्य से सोचता हूँ कि उन्हें ये सारे उपहार या फिर ये सारे गुण वेयर गेट कहाँ से मिल गए। Did I कहीं मैं स्वयं अर्थात कहीं मनुष्य पास गुजरा, कहीं मनुष्य तो नहीं गुजरा that way इस रास्ते से। ह्यूग टाइम्स अगो बहुत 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 समय पहले, ह्यूग टाइम्स अगो मतलब बहुत समय पहले। कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं अर्थात मनुष्य बहुत समय पहले इस रास्ते से गुजरा हो। एंड नेग्लेक्ट, नेग्लेक्ट, क्या लिखा है, एक सेकंड मुझे कैमरा में देखना होगा। नेग्लिजेंटली, इस जगह पे कैमरा का प्ले और पॉज का बटन आ रहा था इसलिए दिख नहीं रहा था। तो नेग्लिजेंटली ड्रॉप देम, और नेग्लिजेंटली मतलब गलती से, ऐसा हो सकता है कि गलती से ड्रॉप उन उपहारों को गिरा दिया हो। ड्रॉप देम, ड्रॉप मतलब गिराना, देम मतलब उन उपहारों को या फिर उन गुणों को। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि मनुष्य बहुत समय पहले इस रास्ते से गुजरा हो और उसने इन गुणों को गिरा दिया हो। अर्थात पहले मनुष्य में भी ये सारे गुण थे, वो किसी से लाल, किसी चीज़ के लिए लालच नहीं करते थे, वो अपने काम से काम रखते थे, हमेशा अपने काम में व्यस्त रहते थे। तो मनुष्य में ये सारा गुण होना चाहिए, ये बात कर रहे हैं लेखक कि मनुष्य में ये सारा गुण होना चाहिए, लेकिन ये तो विपरीत है, ये सारा गुण तो जानवरों में है, मनुष्य में कोई गुण है ही नहीं। चलिए एक बार रिवीजन करेंगे ताकि डाउट ना हो, लेकिन एक बार फिर से समझ लीजिए। सीधे सीधे स्पष्ट रूप से यहाँ से लेकर यहाँ तक कवि ने कहा है कि ये सारे गुण मनुष्य में होने चाहिए, अर्थात मनुष्य का जो मानवता का गुण है उसे मनुष्य ने खो दिया है।
मानवता का गुण अर्थात मनुष्य को किसी चीज़ के लिए लालच नहीं करना चाहिए, दूसरों का भला करना चाहिए और जितना संभव हो किसी को ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए। लेकिन मनुष्य ने ये सारे गुण खो दिए हैं। मनुष्य ने अपना मानवता का गुण खो दिया है, लेकिन वो गुण आज भी पशुओं में विद्यमान हैं। ये चीज़ तो चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो show they show their relations to me, अर्थात जानवर मनुष्यों के प्रति अपना प्रेम प्रकट करते हैं या फिर अपना प्रेम प्रदर्शित करते हैं और मनुष्य भी उस प्रेम को स्वीकार कर लेता है। वो अर्थात जानवर मनुष्यों के लिए उपहार लाते हैं, टोकन्स लाते हैं और वो इनवॉइस दिखाते हैं दे मनुष्यों को प्लेनली स्पष्ट रूप से इन their possession अपने गुण, और वो मनुष्यों को स्पष्ट रूप से अपने गुण दिखाते हैं। आगे कहते हैं कि मुझे आश्चर्य है कि वो दे मतलब वे अर्थात ये जानवर, ये टोकन अर्थात ये सारे उपहार कहाँ से लाते हैं। ठीक है कि उनमें लालच भी नहीं है, वो किसी से ईर्ष्या भी नहीं करते, वो अपने जीवन से संतुष्ट भी हैं, उन्हें किसी चीज़ का स्वामी भी नहीं बनना, ये सारा गुण उन्हें कहाँ से मिला। डिड कहीं ऐसा तो नहीं, आई अर्थात मनुष्य अर्थात मैं यानी मनुष्य पूरी मन-, मानव जाति को ही संबोधित कर रहे हैं। तो डिड कहीं ऐसा तो नहीं कि मानव जाति या फिर मनुष्य जाति पास गुजरी हो that way इस रास्ते से ह्यूज टाइम्स अगो बहुत समय पहले, ह्यूज टाइम्स अगो यानी बहुत समय पहले। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि मनुष्य बहुत समय पहले इस रास्ते से गुजरा हो एंड और नेग्लिजेंटली ड्रॉप देम और उसने ही इन उपहारों को ड्रॉप कर दिया हो, गिरा दिया हो। देम मतलब यहाँ पे इन उपहारों को या फिर इन गुणों को। इन गुणों का तात्पर्य है कि ये सारे गुण मनुष्य में होने चाहिए, कि उसे किसी चीज़ का लालच नहीं करना चाहिए, उसे दूसरों का भला करना चाहिए वगैरह वगैरह। वीडियो बहुत लंबा है इसलिए सब कुछ नहीं बता रहा, अब आप सब बताया जा चुका है इसलिए आप समझ सकते हैं। तो ये सारे गुण मनुष्य में होने चाहिए, अर्थात मानवता के गुण तो मनुष्य में होने चाहिए, लेकिन मनुष्य में ये मानवता के गुण है ही नहीं। मनुष्य ने अपने मानवता के गुण गिरा दिए हैं अर्थात खो दिए हैं, लेकिन वो मानवता के गुण आज भी जानवरों में विद्यमान हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि मनुष्य बहुत समय पहले इस रास्ते से गुजरा हो और उसने इन उपहारों को गिरा दिया हो। अब इस चैप्टर में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपने इस चैप्टर से क्या सीखा, क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है बोर्ड के दृष्टिकोण से भी, और इस तरह से यहाँ पे एक अच्छी सीख भी हमको मिलती है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने इस पोएम से क्या सीखा है, और अगर आपने कुछ भी नहीं सीखा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे किसी ना किसी बच्चे ने एक बहुत प्यारा सा कमेंट ज़रूर किया होगा जिससे आपको एक नई सीख मिलेगी।
इस वीडियो में हमने आज इस चैप्टर को क्लियर कर दिया है। आपके बाकी के चैप्टर भी अपलोड किए जा चुके हैं। कोई भी चैप्टर आपको हमारे चैनल से पढ़ना है तो बस उस चैप्टर का नाम लिखिए और उसके आगे जोड़ दीजिए Desire point और यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, अर्थात उस चैप्टर का नाम फिर उसके आगे Desire point और यूट्यूब पर सर्च कर लेना है तो वो चैप्टर आपको मिल जाएगा हमारे चैनल से। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। एक नए चैप्टर में एक नए वीडियो लेक्चर के साथ मैं आपसे फिर से मिलूंगा।